Hello students, career point education के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर आपका स्वागत है। जैसा कि मध्य प्रदेश 2020 की प्रिपरेशन हमारी चल रही है, उसमें हम एक एक टॉपिक को कवर कर रहे हैं। तो हमारा आज का जो पॉइंट है वो है मध्य प्रदेश के इतिहास की प्रमुख घटनाएँ। हम आज जानेंगे कि मध्य प्रदेश के इतिहास में ऐसी कौन सी घटनाएँ हुई जो कि हमारे प्री परीक्षा में के पर्पज़ से देखें तो बहुत इंपॉर्टेंट है, उनके नाम और कहाँ से संबंधित है, कौन सी घटनाएँ हैं, ये परीक्षा में ज़रूर कोई क्वेश्चन पूछा जाता है। एक या दो क्वेश्चन इतिहास की प्रमुख घटनाओं के ऊपर आते ही हैं। तो चलिए आज आगे बढ़ते हैं, देखते हैं मध्य प्रदेश के इतिहास की प्रमुख घटनाएँ। तो अगर हम बात करें मध्य प्रदेश के इतिहास की, तो मध्य प्रदेश का जो इतिहास रहा है वह मध्य प्रदेश एक बहुत ही समृद्ध राज्य है और इतिहास में एक ऐसी बहुत सी घटनाएँ हुई जिसने मध्य प्रदेश की को भौगोलिक, राजनीतिक, सामाजिक एवं आर्थिक रूप से प्रभावित किया है। अब बात करेंगे एक एक घटनाओं को लेकर, उसमें कौन कौन सी घटनाएँ घटी, उसका कहाँ से किससे संबंध था और उसका क्या प्रभाव पड़ा। तो उसमें सबसे पहली हमारी घटना आती है झंडा सत्याग्रह। तो झंडा सत्याग्रह का सबसे पहला क्वेश्चन ये बनता है कि झंडा सत्याग्रह कब शुरू हुआ? तो यह शुरू हुआ था मार्च 1923 में शुरू हुआ था। इसकी शुरुआत मध्य प्रदेश में कहाँ से हुई थी? तो इसकी शुरुआत मध्य प्रदेश में जबलपुर जिले से हुई थी। क्लियर। तो मार्च 1923 में जबलपुर में तिरंगा झंडा फहराने को लेकर स्थानीय अधिकारियों में विवाद हुआ। यह विवाद तब प्रारंभ हुआ जब कांग्रेस के सदस्यों द्वारा 8 मार्च 1928 को नगर पालिका भवन पर झंडा फहराने के समय ब्रिटिश डिप्टी कमिश्नर ने क्रुद्ध होकर झंडा नीचे उतारने का आदेश दिया था। तब जब नगर पालिका भवन में क्या हुआ था कि भारतीय लोगों ने भारत का झंडा, जो उस समय पे भारत का झंडा वो चरखे वाला था गांधी जी के, तो उसको क्या किया था, फहराया था। अब ब्रिटिश डिप्टी कमिश्नर इससे नाराज़ हो गए और उन्होंने तुरंत उस झंडे को नीचे उतारने का आदेश दिया। तो सरकारी प्रतिबंध प्रतिबंध की अवहेलना करते हुए जिला कांग्रेस समिति ने सत्याग्रह प्रारंभ कर दिया। अब इस जिला कांग्रेस समिति जो सत्याग्रह प्रारंभ की थी उसका नेतृत्व किन्होंने किया था? तो पंडित सुंदरलाल शर्मा, सुभद्रा कुमारी चौहान तथा नाथूराम मोदी, इन तीन लोगों ने कांग्रेस समिति के द्वारा चालू किए गए सत्याग्रह की का नेतृत्व किया था। तो पहला क्वेश्चन, मेन क्वेश्चन इसका यही बनता है कि झंडा सत्याग्रह मध्य प्रदेश में किस स्थान से शुरू हुआ था। कई बार क्वेश्चन आया हुआ है। तो कहाँ शुरू किया गया था? जबलपुर शुरू किया था मार्च 1923 में। सत्याग्रहियों पर मुकदमा चलाया गया। अब क्या हुआ, जो सत्याग्रह कर रहे थे उन पर क्या मुकदमा चलाया गया और उनमें से जैसे पंडित सुंदरलाल शर्मा, नाथूराम मोदी, इनको जो है छः महीने कारावास की सज़ा दे दी गई। अब इसके पश्चात इस काम को आगे बढ़ाने के लिए कौन सा स्थान डिसाइड किया गया? नागपुर। अब इसके पश्चात नागपुर झंडा सत्याग्रह का केंद्र बन गया और सुभद्रा कुमारी चौहान एवं उनके पति लक्ष्मण सिंह को नागपुर भेज दिया गया झंडा सत्याग्रह को आगे बढ़ाने के लिए। तो ये था मध्य प्रदेश का झंडा सत्याग्रह। 18 अगस्त 1923 को ब्रिटिश अधिकारियों ने राष्ट्रीय ध्वज के साथ स्वयं सेवकों को जुलूस निकालने की अनुमति दी। और इस जुलूस का नेतृत्व कौन किया था? माखनलाल चतुर्वेदी, वल्लभ भाई पटेल और राजेंद्र बाबू राजेंद्र प्रसाद ने इस जुलूस का नेतृत्व किया था। फिर अगली जो महत्वपूर्ण घटना थी मध्य प्रदेश के इतिहास में वो थी मध्य प्रदेश का जंगल सत्याग्रह। अब ये कहाँ शुरू की गई थी? तो यह बैतूल जिले के घोड़ा डोंगरी से शुरू हुई थी। क्लियर, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। वर्ष 1930 में घोड़ा डोंगरी नामक जगह से जंगल सत्याग्रह की शुरुआत की गई थी। ये कहाँ है? बैतूल क्षेत्र में आता है। तो 1930 में घोड़ा डोंगरी जो कि बैतूल क्षेत्र में आदिवासियों ने सत्याग्रह किया। जंगल सत्याग्रह महात्मा गांधी द्वारा प्रारंभ किए गए नमक सत्याग्रह से प्रेरित था। इसका नेतृत्व डीपी मिश्रा, लाला वाजपेयी आदि नेताओं ने किया था। यह आंदोलन बैतूल, बंजारी, छिंदवाड़ा, सिवनी, टूरिया, घुनघुटी और हरदा के जंगलों में व्यापक रूप से हुआ था। इसमें होता क्या था जंगल सत्याग्रह में, जो जंगल में आदिवासी लोग रहते थे वो सीधे ब्रिटिश साम्राज्य को चुनौती देने के लिए जंगलों से बाहर आए हुए थे और वो सीधे लड़ने को तैयार थे। तो इसमें हुआ क्या, जंगल सत्याग्रह के दौरान घोड़ा डोंगरी क्षेत्र जो कि बैतूल में है के आदिवासी कंधे पर कंबल डालकर और हाथ में लाठी लेकर ब्रिटिश साम्राज्य को चुनौती देते हैं देने हेतु गुंजन सिंह सिंह के नेतृत्व में जंगल से बाहर आए थे। ये क्वेश्चन आया हुआ है कि जो जंगल सत्याग्रह था यह किसके नेतृत्व में किया गया था, या ये चीज़ की जो जंगल में आदिवासी थे वो किसके नेतृत्व में जंगल से बाहर आए थे सत्याग्रह में भाग लेने के लिए, तो गुंजन सिंह के नेतृत्व में बाहर आए थे। ठीक, और अगर हम बात करें कि मध्य प्रदेश के जंगल सत्याग्रह जो बैतूल जिले में चलाया गया था किसके नेतृत्व में हुआ था, तो डीपी मिश्रा और लाला वाजपेयी के नेतृत्व में हुआ था। ये चीज़ें तो ठीक है, बाकी परीक्षा में जो क्वेश्चन आया है तो कई बार यही पूछा गया है जंगल सत्याग्रह की शुरुआत मध्य प्रदेश में कहाँ से की गई, घोड़ा डोंगरी नामक जगह से की गई थी। घोड़ा डोंगरी का नाम कई बार आया हुआ है जो कि बैतूल क्षेत्र में आता है। क्लियर, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब तीसरी घटना थी मध्य प्रदेश में नमक सत्याग्रह। मध्य प्रदेश में नमक सत्याग्रह यह गांधी जी के आंदोलन के साथ साथ ही चल रही थी। वर्ष 1903 में तीस में महात्मा गांधी का असहयोग आंदोलन अपने पूर्ण उत्कर्ष पर था। गांधी जी ने दांडी मार्च करके नमक सत्याग्रह के माध्यम से सरकार को चुनौती दी थी। अब 6 अप्रैल 1930 को जबलपुर में सेठ गोविंद दास एवं पंडित द्वारका प्रसाद मिश्र के नेतृत्व में नमक सत्याग्रह की शुरुआत की गई थी। अब यहाँ क्वेश्चन बनता है कि मध्य प्रदेश में नमक सत्याग्रह की शुरुआत कहाँ से की गई थी, तो ये भी कहाँ से की गई थी, जबलपुर जगह से की गई थी। झंडा सत्याग्रह की शुरुआत भी की गई थी जबलपुर से ही। नमक सत्याग्रह सत्याग्रह के दौरान सिवनी जिले के श्री दुर्गा प्रसाद मेहता ने गांधी चौक पर नमक बनाकर सत्याग्रह किया था। मध्य प्रदेश में जबलपुर और सिवनी के अतिरिक्त खंडवा, सीहोर, रायपुर, जब तत्कालीन रायपुर जो कि उस समय पर मध्य प्रदेश में था, आदि नगरों में भी नमक कानून तोड़ा गया। ठीक, नमक कानून कब तोड़ा गया था? छः अप्रैल 1930 को सेठ गोविंद दास और पंडित द्वारका प्रसाद के द्वारका प्रसाद मिश्र के नेतृत्व में हुआ था। कहाँ से शुरुआत की गई थी मध्य प्रदेश में? जबलपुर से शुरुआत की गई थी। क्लियर है।
चलिए आगे देखते हैं। एक चरण पादुका नरसंहार, यह भी परीक्षा में कई बार पूछा है कि चरण पादुका नरसंहार किस जिले में हुआ था, तो किस जिले में हुआ था? छतरपुर जिले में उर्मिला नदी के तट पर। 14 जनवरी 1931 को मकर संक्रांति के दिन छतरपुर जिले में उर्मिला नदी के तट पर स्थित सिंहपुर चरण पादुका मैदान में चल रही जनसभा को ब्रिटिश सैन्य बल ने चारों ओर से घेर कर जनसभा में उपस्थित लोगों पर गोलियां चलाई थी। तो जलियांवाला हत्याकांड जैसा था उसी तर्ज पर ये मध्य प्रदेश का यह चरण पादुका नरसंहार भी था। क्लियर, ये कहाँ पे हुआ था? यह मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में उर्मिला नदी के तट पर हुआ था। इसमें चरण पादुका मैदान में एक जनसभा चल रही थी जिसने ब्रिटिश सैन्य बल ने चारों ओर से घेर लिया और जनसभा सभा पर उपस्थित सभी लोगों पर गोलियां चलाई थी। चरण पादुका नरसंहार को मध्य प्रदेश के जलियांवाला बाग हत्याकांड की संज्ञा दी जाती है। इस नरसंहार ने पूरे बुंदेलखंड में अंग्रेज शासन के विरुद्ध लोगों को और उत्तेजित कर दिया। उन्नीस सौ उनतालीस में बुंदेलखंड कांग्रेस समिति की स्थापना की गई और राम सहाय तिवारी को इसका अध्यक्ष चुना गया। इस समय सेवाग्राम से 1933 ईस्वी में महात्मा गांधी ने अपने 10 माह के राष्ट्रव्यापी कार्यक्रम के अंतर्गत मध्य प्रदेश के अनेक स्थानों पर पहुंचे थे। तो चरण पादुका नरसंहार को जलियांवाला बाग हत्याकांड के समान इसकी संज्ञा दी जाती है और यह कहाँ से हुआ था? यह छिंदवाड़ा जिले में उर्मिला नदी के तट पर हुआ था। क्लियर, चरण पादुका नरसंहार। फिर अगला आता है ऐतिहासिक प्रमुख घटनाओं में सोहावल का नरसंहार। इसको माजन गोलीकांड भी बोलते हैं। क्या? माजन गोलीकांड भी बोलते हैं क्योंकि माजन नामक जगह पर हुआ था। तो सतना जिले में बिरसिंहपुर के समीप हिनौता गांव में, कहाँ पर? सतना जिले में, सोहावल सतना जिले में आता है। तो सतना जिले में बिरसिंहपुर के समीप हिनौता गांव में 19 जुलाई 1938 को सोहावल रियासत में ब्रिटिश शासन के विरोध में पगार खुर्द निवासी लाल बुद्ध प्रताप सिंह के नेतृत्व में एक आम सभा आयोजित की जा रही थी। इस सभा में सम्मिलित होने जा रहे लाल बुद्ध प्रताप सिंह, रामाश्रय गौतम और मंधीर पांडे को की माजन गांव के समीप ब्रिटिश सैनिकों द्वारा गोली मारकर हत्या कर दी गई। इस हत्याकांड को माजन गोलीकांड के नाम से भी जाना जाता है, सोहावल नरसंहार को। तो सोहावल नरसंहार कहाँ हुआ था? यह हुआ था सतना जिले के बिरसिंहपुर के समीप हिनौता गांव में। क्लियर, उस जगह का नाम क्या था? उस जगह का नाम था माजन, जहाँ पर इनकी माजन गांव के समीप तो जिनकी यहाँ पर हत्या की गई थी लाल बुद्ध प्रताप सिंह, रामाश्रय गौतम और मंधीर पांडे, जो कहाँ जा रहे थे? एक जनसभा में या आम सभा को संबोधित करने या उसमें सम्मिलित होने के लिए जा रहे थे। तो सोहावल का नरसंहार मध्य प्रदेश के इतिहास की बहुत बड़ी घटना है। इसके बाद जो हमारे क्रांतिकारी थे मध्य प्रदेश के, उनके अंदर आक्रोश आ गया और वो ब्रिटिश जो सैनिक थे, ब्रिटिश अधिकारी थे, उनसे सीधे लड़ने के लिए तैयार थे। तो ये थी मध्य प्रदेश की इतिहास की प्रमुख घटनाएं, जिसमें मध्य प्रदेश ने को ऐतिहासिक तौर पर बोले तो भौगोलिक, आर्थिक अथवा राजनीतिक तरीके से इसको प्रभावित किया और ये जाके आगे भारत के स्वतंत्रता संग्राम में महत्वपूर्ण योगदान दिया था। तो चलिए मिलते हैं अगली क्लास में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक चैनल साथ बने रहिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाले वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। Okay, thank you.